तीन टेस्ट खेलने वाले मुहमद नभी ने किया सन्यास का इलान, फैसले के पीछे बताई खास वज़े है। अफगानिस्तान क्रिकेट टीम के स्टार ओल राउंडर मुहमद नभी ने टेस्ट क्रिकेट से सन्यास का इलान कर दिया है। बांगलादेश के खिलाफ चल रहे एकलोते टेस्ट मैच के तीसरे दिन नभी ने अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से एक वीडियो जारी कर इस बात की जानकारी दी नभी ने बताया कि बांगलादेश और अफगानिस्तान के बीच चटगाव में खेले जा रहे एक मात्र टेस्ट मैच के बाद वे क्रिकेट के इस लंबे और पुराने फॉर्मेट में नज़र नहीं आएंगे 2017 में अफगानिस्तान क्रिकेट टीम को टेस्ट स्टेटस का दरजा मिलने के बाद 34 वर्षिये और टीम के सबसे अनुभवी खिलाडी मुहमद नभी ने मात्र तीन टेस्ट ही खेले हैं जून 2018 में भारत के खिलाफ टेस्ट डेव्यू करने के बाद नभी ने आईरलेंड के खिलाफ एक टेस्ट मैच खेला और अब बांगलादेश के खिलाफ तीसरा और अपना आखिरी टेस्ट मैच खेल रहे हैं नभी ने अपने सन्यास के फैसले के पीछे की बज़र बताते हुए कहा मेरा सपना था टीम को टेस्ट नेशन का दरजा दिलवाना जो पूरा हो चुका है अब मैं चाहता हूँ कि इस पॉर्मेट में युवाओं को मौका मिले क्यूंकि वे सभी घरेलू क्रिकेट में नभी ने आगे कहा कि वे वन डे और टी डट क्रिकेट खेलते रहेंगे और अपनी फितनेस पर ध्यान लगाएंगे साथ ही उन्होंने युवाओं की मदद और उनका मार्क दर्शन करने की भी बात कही टीम के लिए तीनों फॉर्मेट में खेलने वाले नभी देश की कई टी डट लीग में भी खेलते हैं और हाल में उन्होंने अपनी टीम की तरफ से वर्ल्ड का भी खेला थे